Hello friends, welcome to my YouTube channel Baby Health Guide. This is Bhavya here. तो आज की इस baby health guide video में मैं आपको बताऊंगी बच्चे को जन्म देते वक्त क्या-क्या दिक्कतें होती हैं। तो आज हम उन्हीं प्रॉब्लम्स के बारे में डिस्कस करेंगे। तो आइए देखते हैं हमारी इस वीडियो को। बच्चों को जन्म देने की प्रक्रिया सबसे कठिन होती है। आपने इस प्रक्रिया के बारे में कई मिथक भी सुने होंगे। बच्चे के वजन के हिसाब से भी दिक्कत होती है। कुछ किस्सों में आपने सुना होगा कि औरत को बहुत कम दर्द हुआ और कुछ में दर्द से तड़प उठी। वैसे यह बात सच है कि प्रसव के दौरान महिला को इतना ज़्यादा दर्द होता है कि उसका खुद पर संतुलन रहना मुश्किल होता है। प्रसव के दौरान अजीब सी गंदी चीज़ें होती हैं जिनके बारे में अगर आप सामान्य स्थितियों में सोचें तो आपको उल्टी सी आने लगेगी। तो आइए जानते हैं प्रसव के दौरान होने वाली दिक्कतें। टिप नंबर वन, गंदगी निकलना। योनि से बच्चे के बाहर आने के साथ-साथ कई और फेटल मैटर भी बाहर आते हैं। ये सामान्यतः होता ही है। टिप नंबर टू, अनियंत्रित रक्तचाप। प्रसव पीड़ा के दौरान रक्तचाप घटता बढ़ता रहता है। इसके लिए डॉक्टर सही उपाय करते ही हैं। टिप नंबर थ्री, पेशाब होना। प्रसव के दौरान दर्द होने के अलावा महिला को पेशाब की समस्या भी होती है। टिप नंबर फोर, गर्भनाल का निकलना। गर्भनाल और अमनियोटिक साक आपके बच्चे को संरक्षण प्रदान करती है। प्रसव के बाद यह भी योनि से बाहर निकल जाती है। कभी-कभी इसमें आधा घंटा लग जाता है और प्रसव के जितना ही पीड़ा होती है। टिप नंबर फाइव, उल्टी होना। प्रसव के दौरान महिला को मितली आती है। कभी-कभार घबराहट की वजह से उल्टियां भी आने लगती हैं। तो आज की इस baby health guide video में हमने जाना कि बच्चे को जन्म देते वक्त क्या-क्या दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। तो अगर आप भी नवजात शिशु को जन्म देने जा रही हैं तो इन सब बातों का ध्यान जरूर रखें। तो आज की इस baby health guide video में इतना ही। ऐसी ही और वीडियोस देखने के लिए subscribe करें baby health guide channel को। Till then take care of your newborn baby. Thank you.